काशीमा अनपूर्णा मंदिर के महंत रामेश्वर पुरी जी का लंबी बिमारी के बाद शनिवार को निधन हो गया जिन्याज शिवपूर इस्थित अनपूर्णा ट्रस्ट के प्रांगण में भू समाधी दी गई 67 वर्षी रामेश्वर पुरी विगत कई दिनों से बिमार चल रहते उन्हें लखनो इस्थित मेदानता अस्पताल में वेंटिलेटर पर रखा गया था और उनकी हालत चिंता जनक थी चिकित सकोर ने जब जवाब दे दिया तो शुक्रवार की रात उन्हें मेदानता से लेकर महमूर गंज इस्थित अस्पताल में भरती कराया गया शनिवार की दोपहर महन्त रामेश्वर पुरी ने अन्तिम सास ली महन्त रामेश्वर पुरी हरिदवार में कुमिस्नान के दोरान कोरोना पॉजिटिव हो गय थे वहां से नए दिली में इलाज कराने के बाद लखनों आगये थे इसके बाद ठीको करमा अनपूर्णा मंदिर लोटे इसी बीच 11 जून को दुबारा उनकी हालत बिगड़ने लगी इसके बाद उन्हें मेदानता अस्पताल में भरती कराया गया था लेकिन हालत में कोई सुधार नहीं हुआ और वो शनिवार को ब्रम्मलीन हो गया महंद जी के मृत्यों की सूशना पाकर काशी वासियों और संसमाज के बीच शोक की लहर दोड़ गई उनके पार्थिव शरीर के अंतिम दर्शन के लिए मंदिर परिसर में रखा गया रविवार की सुबह उनके पार्थिव शरीर को जल समाधी का कारकरम ने धारित था किन्तु प्रशाशन द्वारा अनुमती ना मिलने पर शिवपूर इस्थित अनपोलना ट्रस्ट के प्रांगण में उनके पार्थिव शरीर को समाधी दी गई इस मौके पर उत्रप्रदेश के मंत्री नीलकंट तिवारी भाशपा काशी चेतर के अध्यक्ष महिश्चन शिवास्तो पूर्दरजा प्राप्त मंत्री रीबू शिवास्तो कैंट विधायक स्वरश्वास्तो सहीच स्याक्रो लोग उपस्थित रहे अंसी लाइफ सच के साथ